Viewers, welcome back to my channel. So आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम basic fundamental of MS Office, यानी कि जब कभी भी हम MS office package की बात करते हैं तो MS office package के बारे में मैं आज आपको बहुत ही बेसिक डिटेल्स बताऊंगा और उन बेसिक डिटेल्स के थ्रू हम ये पता लगाएंगे कि किस तरीके से आप फंडामेंटल्स में कभी भी कोई भी एज ए बिगनर्स आप कुछ भी लर्न कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको इम्पॉर्टेंट होता है कि उन कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना और उन पर अच्छे से वर्कआउट करना। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं MS office का जो सबसे पहला, जो उस पैकेज के अंदर सबसे पहला सॉफ्टवेयर है वो है हमारा MS word. तो MS word के लिए आप क्या करेंगे, आप सिंपली स्टार्ट बटन के अंदर जाके यहाँ पर आप MS word 2007 पर क्लिक करेंगे। तो 2007 यहाँ पर मेरे पास जो वर्जन है वो 2007 है। और इसमें सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि जब कभी भी आप बेसिक फ़ाइल, यानी कि जब आप कोई एक नई फ़ाइल क्रिएट करते हैं तो यहाँ पर हमें क्या करना होता है, यहाँ पर हमें जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया है तो क्लिक करने के बाद एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट खुल के आया है जिसका नाम है डॉक्यूमेंट वन। ये बाय डिफ़ॉल्ट इसका नाम है डॉक्यूमेंट वन। अब जब कभी भी आप इसको इनिशियली स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले आपका काम ये होता है कि जब कभी आप नई फाइल बना रहे हैं तो आप उसको यहाँ पर ये जो हमारा बार देख रहे हैं आप, ऑफिस बटन बार, ये बेसिकली क्या है हमारा, सिंपली ये ऑप्शन है हमारा फाइल को न्यू, सेव एंड then आप उसको वो करेंगे, ऑप्शंस को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पर मैं फ़ाइल को सेव कर रहा हूँ एक पर्टिकुलर लोकेशन के हिसाब से, जैसे कि मैंने इस फाइल को सेव किया है डेस्कटॉप के अंदर। मैं इसको नाम दे देता हूँ K A P I L, simply Kapil नाम से मैंने इस फाइल को इनिशियली सेव कर लिया है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कुछ ऐसे फीचर्स की जो आपको पता होने चाहिए, यानी कि जब कभी भी हम डॉक्यूमेंट क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना होता है कि किस तरीके से हम फॉन्ट का साइज़ ले रहे हैं, किस तरीके से हम फॉन्ट स्टाइल ले रहे हैं, या हम लाइन स्पेसिंग, इंडेंट, पैराग्राफ ये सब करते हैं। तो अभी तो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे केवल फंडामेंटल फॉर्मेटिंग की, जो कि fundamental formatting through MS Word. तो यहाँ पर हम कुछ भी टाइप करते हैं, लाइक मैं एज ए टाइप करता हूँ my name is Kapil Joshi, something मैंने कुछ एक टाइप किया है। अब कुछ शॉर्टकट कीज़ भी मैं आपको इन बिटवीन बताऊंगा। तो आपको इस MS office के अंदर MS word हम सीख रहे हैं तो कुछ फंडामेंटल कमांड्स को भी आपको याद रखना है। कंट्रोल प्लस ई अगर हम प्रेस करते हैं, आपके कीबोर्ड में कंट्रोल बटन है, कंट्रोल और ऑल्ट आप सबको पता ही है। कंट्रोल आपके ये जो फंक्शन, ये जो हमारे बटन्स होते हैं, ये बेसिकली मोस्टली टाइम ये शॉर्टकट कीज़ के तौर पे यूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पर नॉर्मली मैंने क्या यूज़ किया है, कंट्रोल प्लस ई। तो कंट्रोल प्लस ई जब मैंने एक साथ प्रेस किया तो मेरा ये जो कंटेंट है लिखा हुआ, जो कभी लेफ्ट साइड में था अभी, तो ये तुरंत राइट साइड में आ चुका है। अब आपको लगता है कि कंट्रोल ई या हम कंट्रोल एल या कंट्रोल आर, अब ये जो मैंने तीन शॉर्टकट कीज़ के नाम लिए हैं, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, मैंने आपको भी बताया है कंट्रोल प्लस एल, एक तो है हमारा ये लेफ्ट पर आएगा, एक मैंने आपको बताया है कंट्रोल प्लस आर, और एक मैंने आपको बताया है नॉर्मली कंट्रोल प्लस ई। तो ये जो बेसिकली है कंट्रोल ई का जो यूज़ है वो है सेंटर पर लाने के लिए टेक्स्ट को, कंट्रोल आर का जो यूज़ है वो है नॉर्मली हम इसको राइट पर लेके जाते हैं, और कंट्रोल प्लस जो एल है हमारा वो आता है हमारा लेफ्ट के लिए। इस तरीके से कुछ शॉर्टकट कीज़ हैं। अब अभी अभी हम अब क्या कर रहे हैं, बेसिकली हम शॉर्टकट कीज़ को तो हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी हम नॉर्मली डिस्कस कर रहे हैं कि जो हमारे जो हमारे फंक्शन जो हमारे ऑप्शंस हैं ms word के अंदर वो कैसे वर्क करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको कब जब कभी भी डॉक्यूमेंट क्रिएट करना हो अपना इनिशियली, तो आप याद रखिए आपका जो फॉन्ट होना चाहिए, मैक्सिमम जो प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट्स में सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है वो यूज़ किया जाता है MS-Office और ms word के अंदर टाइम्स न्यू रोमन। अब टाइम्स न्यू रोमन के साथ ज़्यादातर स्टूडेंट्स की क्वेरी होती है कि सर कौन सा डॉक्यूमेंट या कौन सा फॉन्ट हम कौन सा यूज़ करें या फिर हम कौन सा फॉन्ट साइज़ यूज़ करें। तो मैं आपको बता देता हूँ, जो हमारा फॉन्ट स्टाइल होता है वो टाइम्स न्यू रोमन होता है मैक्सिमम टाइम, और जो हमारा डॉक्यूमेंट के अंदर जो हम साइज़ लेते हैं वो लेते हैं हम ट्वेल्व। तो टाइम्स न्यू रोमन प्लस ट्वेल्व ये हमारा स्टैंडर्ड साइज़ होता है जब कभी भी हम अपना टेक्स्ट लिख रहे हैं या हम टाइप कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम सपोज़ हम बात कर रहे हैं एक नॉर्मल हेडिंग की, तो हेडिंग के लिए मैंने यहाँ पे टाइप किया है हेडिंग। तो हेडिंग का जो स्टैंडर्ड साइज़ होता है वो हमारा बोला जाता है फोर्टीन, बट फोर्टीन जो हमारी हेडिंग है सब हेडिंग बोलते हैं। अब मैंने आपसे कहा है कि सब हेडिंग के साथ साथ हमें मेन हेडिंग बनानी है, major heading, just like as a chapter. अगर हम कोई चैप्टर या लेसन हम क्रिएट कर रहे हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पर फिर दोबारा से शॉर्टकट की का यूज़ करके कंट्रोल ई के साथ में सेंटर पर लेके आऊँगा, और सेंटर पर लेके आने के बाद मैंने सपोज मैं I am just creating a lesson number one, तो लेसन नंबर वन के लिए मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने एक टाइप किया है लेसन हाइफन वन। अब मैं इसको क्या करूँगा, टाइम्स न्यू रोमन मैं इसको रहने दूंगा, बट मैं इसके साथ साथ मैं क्या करता हूँ इसको इसको मैं एटीन, यानी कि जो मेरा मेन चैप्टर हेडिंग है वो मेरी एटीन है, जो मेरी नॉर्मल हेडिंग है वो मेरी फोर्टीन है, और जो मेरा टेक्स्ट का जो साइज़ है वो मेरा ट्वेल्व है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, एटीन, फोर्टीन एंड ट्वेल्व मैं यहाँ लिख देता हूँ। इसका जो साइज़ है बेसिकली वो है हमारा एटीन, और जो हमारा हेडिंग का साइज़ है वो है हमारा फोर्टीन, और जो हमारा टेक्स्ट का साइज़ है वो होगा हमारा ट्वेल्व। तो ये बेसिकली ये बहुत ही आ, बहुत ही इनिशियल लेवल पर मैं आपको ये डॉक्यूमेंट क्रिएट करना बता रहा हूँ, जहाँ पर हम मैक्सिमम जो फॉर्मेटिंग करते हैं अपने डॉक्यूमेंट की वो हम इन फॉन्ट साइज़ और इन फॉन्ट स्टाइल के साथ हम इसको कवर करते हैं। इसके साथ साथ हम क्या कर सकते हैं, अभी जैसे हम डॉक्यूमेंट क्रिएट कर रहे हैं तो बहुत ही क्यूरियोसिटी रहती है स्टूडेंट्स की ये जानने के लिए कि सर हम और नया क्या कर सकते हैं। तो आप और नए के लिए ये कर सकते हैं, जो नॉर्मली आपका जो डॉक्यूमेंट होता है उसमें हम बात करते हैं उनके कलर्स की, यानी कि हम कलर्स कैसे वेरिएशन में लेके आ सकते हैं। तो आप सबको पता ही है, यहाँ पर एक ऑप्शन है जिसमें आपके अंदर जितने भी डॉक्यूमेंट्स को अगर आप किसी भी पर्टिकुलर टेक्स्ट को हाईलाइट करना है तो आप उसको simply with the help of any colour आप हाईलाइट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सपोज मैंने हाईलाइट किया है इसको ब्लू कलर, येलो, ग्रीन, जो भी कलर आपको चाहिए, जो भी आपकी चॉइस है, आप उसको हाईलाइट कर सकते हैं। और अगर आपको फॉन्ट का कलर चेंज करना है तो फॉन्ट का कलर चेंज करने के लिए आप यहाँ पर ए, ये फॉन्ट कलर का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप इसको जाके कोई सा भी कलर आप इसको दे सकते हैं। बट याद रखें कलर आप वही लें जो आपको विजिबल हो बैकग्राउंड पर। बट मैक्सिमम टाइम क्या होता है डॉक्यूमेंट में हम जो टेक्स्ट का कलर लेते हैं वो हमारा ब्लैक ही होता है। तो चलिए मैं कोई एक कलर यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। सपोज़ मैंने यहाँ पर blue colour, light blue colour के साथ मैंने अपने डॉक्यूमेंट का जो टेक्स्ट का जो कलर है वो मैंने ब्लू कर दिया है। तो विजिबिलिटी थोड़ी सी लो है, बट अभी हम यहाँ पर सीख रहे हैं कि किस तरीके से हम डॉक्यूमेंट्स के अंदर मैक्सिमम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अब इसके अलावा एक चीज़ और है, अब आपको हेडिंग और माई नेम के बीच में स्पेसिंग को लेस करना है, क्योंकि यहाँ पर यह भी बहुत बड़ा कंसर्न होता है जब कभी डॉक्यूमेंट क्रिएट किया जाता है तो हमें अपने पेज पर मैक्सिमम कंटेंट को लेके आना है। तो उसके लिए लाइन स्पेसिंग एक ऑप्शन होता है, यहाँ पर आप देखेंगे line spacing option, it just it change the spacing between lines of text. तो ये लाइंस के बीच जो बीच में जो गैप आ रहा है, आप ये देख रहे हैं लाइंस के जो बीच में गैप आ रहा है, ये इस गैप को कम करेगा ज़्यादा करेगा। चलिए हम इसको एक बार चेंज, ये भी चेंज करके देखते हैं। तो अभी यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 1.15 जो साइज़ है लाइन स्पेसिंग का वो चल रहा है। अगर हम इसको वन कर देते हैं तो डॉक्यूमेंट्स जो हमारा जो टेक्स्ट, जो दो, ये हम कह सकते हैं पैराग्राफ या दो लाइंस के बीच में गैप थोड़ा सा कम हुआ है, बहुत ही माइनर लेवल पर। अगर मैं इसको 3.0 कर देता हूँ तो ये उतना ही इंक्रीज हो जाएगी इसके बीच की जो स्पेसिंग है। बट मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर इसको 1.0 करके मैं नीचे से रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, यानी कि और ज़्यादा मैंने इसको स्पेसिंग को यहाँ पर रिड्यूस कर दिया है। तो यानी कि अब मेरे पास ऑप्शन बन जाता है कि जब कभी भी मैं कुछ भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपना इसको टाइप कर रहा हूँ या मैं बना रहा हूँ तो मेरे पास मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी है कि मैं अपने एक पेज के अंदर मैं इसको एंटायर टेक्स्ट या एंटायर जो मेरा कंटेंट है मैं उसको कवर कर सकता हूँ। अब ये तो हो गया हमारा नॉर्मली लाइन स्पेसिंग। अब इसके साथ साथ एक और बेसिक चीज़ ये है, जब कभी भी आप अपना डॉक्यूमेंट टाइप करते हैं तो डॉक्यूमेंट टाइप करने में आपको इंडेंट का ध्यान देना होता है। अब ये इंडेंट क्या होता है, नॉर्मली जब हम कभी भी कोई डॉक्यूमेंट टाइप करते हैं तो हमें इसको क्या करना है, ऑल सेलेक्ट करके ये आप अपने कीबोर्ड, अपने जो टच पैड है आपके लैपटॉप का, या आप अपने माउस से इसको कंट्रोल सेलेक्ट करके पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ से आप ले सकते हैं जितना आपको इंडेंट सेट करना है। तो यहाँ से लेकर आपने एंड तक इसको सेट किया और इंडेंट, ये बेसिकली चार इंडेंट आप देखेंगे यहाँ पर, हम इसको अलाइनमेंट के तौर पर बोल सकते हैं, अलाइन टेक्स्ट लेफ्ट, जो यानी कि जो अलाइनमेंट है वो नॉर्मली हमारा लेफ्ट साइड से तो ओके है, अगर हम यहाँ पर इसको अलाइन सेट कर देते हैं सेंटर, तो ये सारा का सारा टेक्स्ट हमारा सेंटर पे आ जाता है। और यही अगर मैं अलाइनमेंट करता हूँ टेक्स्ट राइट, ये देखिएगा आप यहाँ पे शॉर्टकट कीज़ भी मेंशन हो रखी हैं, कंट्रोल प्लस आर, तो ये मेरा राइट साइड की तरफ चला जाएगा सारा टेक्स्ट। बट हम क्या करेंगे, मैक्सिमम टाइम हम जस्टिफिकेशन लेके चलते हैं। It means we are just justifying with the help of control plus J. तो ये हमारा अलाइनमेंट जो होगा ये इस तरीके से सेट होगा कि हमारा लेफ्ट और राइट साइड दोनों में जो डॉक्यूमेंट है वो हमारा इक्वली बैलेंस हो जाएगा। अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि ये बीच में एकदम से सडनली स्पेस बन चुका है। वो इसलिए बना है क्योंकि अभी हमारा ये डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट है। अभी मैंने यहाँ पर सिंपली ये लिखा था कि my name is Kapil Joshi. तो आप क्या करेंगे, जब आप पूरा एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करें उसमें आप बेसिकली जो मैंने आपको आज के इस वीडियो में बताया है, फॉन्ट स्टाइल जो हमारा टाइम्स न्यू रोमन है, फॉन्ट साइज जो हमारा ट्वेल्व है, कलर हमने यहाँ पर कुछ भी कलर लिया है, जो भी हम हाईलाइट करने के लिए येलो कलर लिया है, या फिर हम ले रहे हैं फॉन्ट का जो कलर है, तो इसके अकॉर्डिंगली आप इंडेंट, लाइन स्पेसिंग, तो ये आप ऑप्शन एक बार आप यूज़ करके देखें। और आप मुझे अपने जो मेरे इस वीडियो को देखने के बाद आप मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपने अपना डॉक्यूमेंट कैसे क्रिएट किया या आपकी फॉर्मेटिंग इनिशियल लेवल पर कैसा आप प्लान कर रहे हैं, क्या बनाना चाहते हैं। तो आगे मैं आगे के वीडियो में आपको मैं यही और बहुत सी चीज़ें बताऊंगा वर्ड ms word के बारे में कि कैसे हम जो है हमारा चेंज स्टाइल करते हैं, कैसे हम रिप्लेसिंग करते हैं टेक्स्ट को, कैसे हम बॉर्डर करते हैं, बॉर्डर अप्लाई करते हैं। तो there are lot of options, page layout, references. तो अभी आप याद रखिएगा, अभी हम होम मेन्यू पर हैं, तो होम मेन्यू के अंदर अभी मैं आपको धीरे-धीरे सारे वीडियोस के थ्रू ऑप्शंस कवर करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें for further updation. So thanks for watching my video.